बिहार के पूर मुख्य मंतरी करपूर इठाकूर का नाम मर्नो प्रांध देश के सर्वोच्चे नागरिक सम्मान भारत रत्न के लिए चुना गया है पिछले काफी वक्स से बिहार के मुख्य मंतरी निश कुमार डिप्टी सी एम तेजस्वी यादव और कई नेता उनको भारत रत्न देने की मांग कर रहे थे जेडियू नेता के सित्यागी ने तो उनके नाम पर एक विशिद्याले खुलने की भी मांग की थी करपूर इठाकूर अपने आप में एक अलग शक्सियत थे उनकी सादगी के कई किस्से आज भी मशूर है क्या है वो किस्से हम आपको बताएंगे नमस्ते मैं हूं सुनैना सिंग और आप देख रहे हैं News Nation Digital बिहार के पूर मुखे मंद्री करपूर इठाकूर का नाम बिहार की राजनीती में एक अलग पहचान रखता है उनकी सादगी, उनकी इमानदारी, उनकी गरीब और पिश्रा वर्क के उत्थान की सोच ने उनको राजनीती के उस शिखर पर पहुँचा दिया था जिसकी मिसाल आज भी दी जाती है दरसल बिहार के पूर सीएम दिवंगत करपूर इठाकूर एक स्वतरनता सैनानी और शिक्षक थे इसके बाद उन्होंने बिहार में समाजिक चेतना जगाते हुए राजनीती में कदम रखा OBC राजनीती के सूतरधार माने जाने वाले करपूर इठाकूर ने अपने राजनीतिक सफर में राम मनोहर लोहिया और जैप्रकाश नरायन के साथ काम किया जन्नायक के रूप में मशूर करपूर इठाकूर पहले गैर कॉंग्रेसी समाजवादी नेता थे जो दो बार बिहार के मुखे मंतिर रहे करपूर इठाकूर पहली बार दिसंबर 1970 से जून 1971 तक और फिर दिसंबर 1970 से एप्रेल 1989 तक बिहार के सीम रहे सीम बनने के बाद भी उनका जीवन काफी साधा और इमानदारी से भरपूर था जेन जिग्यासू की किताब दा किंग मेकर लालू परसाथ की अनकही दास्ता के मुताबिक उनकी शक्सियत के कई किस्से है एक किस्सा पूर पीम चंदर शेखर से जुड़ा हुआ है बात 1977 की है जब पटना के कदम कुवा के चर्खा समीती भवन में जैप्रकाश नारायन का जनम दिन बनाया जा रहा था इसमें कई दिगज नेता जुड़े थे पूर पीम चंदर शेखर और नाना जी देशमुग भी उसमें शामिल थे तब बिहार के सीम कर्कूरी ठाकूर इस कारेक्रम में तूटी चपल और फटा कुर्टा पहन कर पहन कर पहुँच गए इस पर किसी नेता ने कहा कि सीम को ठीक तरह से गुजारे के लिए कितना वेतन मिलना चाहिए तब चंदरशेखर कूर्सी से उठे और अपना कूर्टा मेज पर फैला कर कहा कि कर्कूरी जी के कूर्ते के लिए दाग दीजिए इस दोरान सैकडो रुपे आ गए इन पैसो को जब कर्कूरी ठाकूर को दिया गया तो उन्होंने कहा वो इन पैसो को मुख्यमंतरी रहतकोश में जमा करा देंगे ये करपूरी ठाकुर की इमानदारी का किस्सा है लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि बेशक करपूरी ठाकुर दो दो बार बिहार के सीम रहे लेकिन वो कभी अपने लिए एक अच्छा घर तक नहीं बनवा पाए एक बार की बात है जब देश की प्रधानमंतरी चौधरी चरण सिंग उनके घर पर उनसे मिलने पहुँचे तो दरवाजे से निकलते वक्त उनके सिर पर चोट लग गई तब पीम ने कहा कि आप इस छोटे दरवाजे को उचा क्यों नहीं करवाते इस पर करपूरी ठाकुर बोले कि जब तक बिहार के गरीबों का घर नहीं बन जाता तब तक उनका घर बन जाने से क्या होगा अब बात करते हैं साल 1952 की जब कपूरी ठाकुर पहली बार विधायक बने थे उस जोरान आस्ट्रिया जाने वाले एक प्रतिनीधी मंडल में उनका चैन होगया विधेश जाने के लिए तब उनके पास पहनने के लिए कोट नहीं था तो उन्होंने अपने दोस्स से कोट उधार ले लिया उनके दोस्त ने उनको कोट तो दे दिया लेकिन वो भी फटा हुआ निकला लेकिन करपूरी ठाकूर बिना शर्म किये वही कोट पहन कर आस्ट्रिया चले गए जब यूगोसलाविया के प्रमुक मार्शल टीटो ने उनका फटा कोट देखा तो उन्हें गिफ्ट में एक नया कोट दे दिया राजनीती में समाज और OBC वर्क का उत्थान करने के लिए उत्रे करपूरी ठाकूर ने कभी अपनी गरीवी से शर्मिंदेगी महसूस नहीं की उन्होंने अपने स्वाभिमान को हमेशा जिन्दा रखा साल 1974 में कपूरी ठाकूर के छोटे बेटे का मैडिकल के लिए सेलेक्शन हो गया था लेकिन वो अचानक से बीमार हो गया जब देश की पूर्फ दिवंगत प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी को इस बारे में पता चला तो उन्होंने उनके बेटे को इलाज के लिए एमस में भरती करवाया और सरकारी खर्च पर अमेरिका भेजने का ओफर भी दिया इंद्रा गांधी के इस ओफर पर करपूरी ठाकूर ने कहा कि वो मर जाएंगे लेकिन बेटे का इलाज सरकारी खर्च से नहीं कराएंगे राजनीती में मांदारी और सादकी से काम करने वाले कपूरी ठाकूर के पास अच्छा घर तो क्या अपने लिए एक कार तक नहीं थी बात असी के दशक्की है उस दोरान करपूरी ठाकूर नेता प्रतिपक्ष हुआ करते थे बिहार में विधान सभा चल रही थी तब ब्रेक में उनको लंच के लिए अपने घर जाना था लेकिन घर जाने के लिए उनके पास ना ही कोई गाड़ी थी और ना ही कार तब उनोंने अपने ही दलकेक विधायक को कागस पर लिखकर थोड़ी देर के लिए उसकी जीप देने का नुरोद किया तब विधायक ने भी उसी कागस पर लिखकर दिया उनकी जीप में तेल नहीं है और तंज कसा कि वो दो बार CM रहे हैं, कार क्यों नहीं खरीद लेते विधायक कि इस बात का जवाब करपूरी ठाकुर ने नहीं दिया ये वो किस्से हैं जिन से पता लगता है उस दौर के राजनेता राजनीती में पैसा कमाने नहीं आते थे बलकि वो देश समर्पन की भावना के साथ राजनीती में उतरते थे वो गरीब पिछड़ा वर्प के लोगों के लिए काम करने और समाज के उत्थान के लिए राजनीती करते थे आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा इसके साथ ही देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहें नियूस नेशन के साथ नमस्ते